त्रयोदशम पाठम पश्यामः। जो तेरहवां पाठ है सत्त्वमाहो रजस्तम, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण संबंधी जो पाठ है बच्चों, इसका आज हम चतुर्थ भाग लेकर आपके सामने प्रस्तुत हैं बच्चों। इससे पहले हम तीन भागों का अध्ययन कर चुके हैं विद्यार्थियों। तो पहले भाग में हमने पाठ का परिचय जाना, किस प्रकार से अर्जुन को श्री कृष्ण गीता रूपी अमृत का उपदेश देते हैं, उसमें वो सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण का उपदेश किस प्रकार से देते हैं। जब अर्जुन अपने अस्त्र शस्त्र रख देता है, अपने भाइयों को, अपने बांधवों को, अपने गुरुओं को देखकर, तब श्री कृष्ण उसको गीता का उपदेश देते हैं और उसमें उन्होंने किस प्रकार से सत्वगुण और रजोगुण और तमोगुण के बारे में बताते हैं बच्चों। उसके हम तीन भागों में अब तक क्या पढ़ चुके हैं। पहले भाग में हम पाठ का परिचय जान चुके हैं। पाठ परिचय के अलावा दूसरे भाग में जो पहला भाग था उसमें हम श्रद्धा के बारे में जानते हैं, जाना बच्चों। श्रद्धा में किस प्रकार श्रद्धा होती है बच्चों, व्यक्ति के अंतःकरण में ही श्रद्धा का वास होता है। जैसा व्यक्ति का अंतःकरण होता है वैसी ही उसकी श्रद्धा होती है प्यारे बच्चों। और उस श्रद्धा का किस प्रकार से स्वरूप था उसको हमने दूसरे भाग में जाना। इसके अलावा जो तीसरा भाग था बच्चों, उसमें सात्विक, राजस और तामस आहारों के बारे में हमने जाना बच्चों। आइए चतुर्थ भाग को देखते हैं, चौथे भाग को देखते हैं। शारीरम वांग्मयम मानसम च तपांसि, यानी शरीर संबंधी, वांग्मय यानी वाणी संबंधी और मानसम यानी मन संबंधी तप हैं, उनके बारे में अध्ययन करते हैं प्यारे बच्चों। इस भाग में देखते हैं, मेरे साथ में उच्चारण करेंगे बच्चों श्लोक का। देवद्विज गुरु प्राज्य पूजनम शोचम आर्जवम शोचमार्जवम ब्रह्मचर्यम अहिंसा च शारीरम तप उच्यते। देव द्विज गुरु प्राज्य पूजनम शोचम आर्जवम ब्रह्मचर्यम अहिंसा च शारीरम तपः उच्यते। तो बच्चों देव का मतलब हुआ देवता, द्विज का मतलब हुआ ब्राह्मण, प्राज्य का मतलब हुआ गुरुजन या विद्वत जन। इसके अलावा पूजनम का अर्थ हुआ पूजन, शोचम आर्जवम यानी सोच का मतलब शुद्धि रखना, शुद्धि करना, आर्जवम का मतलब सरलता, ब्रह्मचर्य, अहिंसा, अहिंसा का मतलब अहिंसा नहीं हिंसा, च शारीरम तपः उच्यते यानी शरीर संबंधी तप, तपः उच्यते यानी उच्यते यानी कहा गया है। आइए प्रसंग को देखते हैं प्यारे बच्चों। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के सत्त्वमाहो रजस्तमः शीर्षक पाठ से उद्धृत है बच्चों। मूलतः ये पाठ श्रीमद् भगवत गीता के सत्रहवें अध्याय से संकलित किया गया है। इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण द्वारा शरीर संबंधी तप के बारे में बतलाया गया है। अर्जुन को उपदेश देते हुए श्री कृष्ण कहते हैं, क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? आइए, देव द्विज गुरु प्राज्य पूजनम शोचम आर्जवम ब्रह्मचर्यम च अहिंसा शारीरम तपः उच्यते। तो बच्चों इसमें क्या कहा गया है? देव यानी देवता, यानी शरीर संबंधी तप कौन सा है उसके बारे में बताता है कि देव यानी देवता, द्विज का मतलब ब्राह्मण, गुरु का मतलब गुरुवर, गुरुजन। इसके अलावा प्राज्य पूजनम, और प्राज्य यानी विद्वान या महापुरुष, महापुरुष का पूजन। और इसके अलावा क्या है, शौचम यानी शुद्धि रखना, आर्जवम यानी सरलता रखना, ब्रह्मचर्यम यानी ब्रह्मचर्य का पालन करना, अहिंसा शारीरम तपः उच्यते। इसके अलावा अहिंसा रखना, किसी को सताना नहीं, किसी को दुखी नहीं करना, यही क्या कहलाता है, शारीर तप यानी शरीर संबंधी तप कहा जाता है। तो इसमें क्या बताया गया है पुनः देखते हैं। देव यानी देवता, द्विज का मतलब ब्राह्मण, गुरु का मतलब गुरुजन। इसके अलावा जो महापुरुष है यानी जिसको संसार से मन मतलब अच्छे अच्छे कर्मों के द्वारा, महान कर्मों के द्वारा जो महापुरुष हुए हैं उनका पूजनम यानी यथा योग्य पूजन करना, अपनी श्रद्धा के अनुसार, अपने सामर्थ्य के अनुसार उनका पूजन करना, शौचम और शुद्धि रखना। इसके अलावा आर्जवम का मतलब हुआ सरलता रहना, सरल तरीके से रहना, ब्रह्मचर्य का पालन करना और अहिंसा, हिंसा नहीं करना। ये क्या कहा गया है, ये शरीर संबंधी तप कहते हैं इसे, यानी शरीर का तप इसे कहते हैं बच्चों। देवता, ब्राह्मण, गुरुजन और जीवन मुक्त महापुरुष का यथा योग्य पूजन करना, शुद्धि रखना, सरलता, ब्रह्मचर्य का पालन करना और हिंसा न करना, ये शरीर संबंधी तप कहा जाता है। प्यारे बच्चों आइए आगे देखते हैं। इस श्लोक में शारीरिक तप का अत्यंत सरल शब्दों में लक्षण दिया गया है, जो भगवान श्री कृष्ण शरीर संबंधी तप के बारे में अर्जुन को अत्यंत सरल शब्दों में बताते हैं। व्याकरण है बच्चों इसकी, ब्रह्मचर्यम यानी ब्रह्मणि चर्या यस्य तत्, यानी ब्रह्मणि चर्या यस्य तत्। इसके अलावा शारीरम यानी शरीर में अण प्रत्यय करेंगे तो इस आ, इसमें आदि वृद्धि हो गई और शारीरम रूप बनता है बच्चों, प्यारे बच्चों। आइए पहले श्लोक के बाद में हम वापस श्लोक की ओर चलते हैं। पहला श्लोक है देव द्विज गुरु प्राज्ये पूजनम शौचम आर्जवम ब्रह्मचर्यम अहिंसा च शारीरम तपः उच्यते। यानी देवताओं का पूजन करना, द्विज यानी ब्राह्मणों का, गुरुओं का, विद्वान लोगों का, महापुरुषों का यथा योग्य पूजन करना, शौचम यानी शुद्धि रखना, आर्जवम का मतलब सरलता रखना, ब्रह्मचर्यम यानी ब्रह्मचर्य का पालन करना, अहिंसा करना, ये शारीरम तपः उच्यते, ये शरीर संबंधी तप कहा जाता है प्यारे बच्चों। तो हमने श्लोक के साथ में भी अर्थ देख लिया, अन्वय के साथ में भी देख लिया। एक बार फिर से देख लेते हैं। देवता, ब्राह्मण, गुरु और विद्वान लोगों का यथा योग्य पूजन करना, सोच यानी शुद्धि रखना, इसके अलावा सरलता रखना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, अहिंसा करना, ये शरीर संबंधी तप कहा जाता है प्यारे बच्चों। आइए चलते हैं आगे दूसरे श्लोक की ओर। अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रियहितम च यत् स्वाध्याय व्यसनम चैव वाङ्मयं तप उच्यते। अनुद्वेगकरं वाक्यम सत्यम प्रियहितं च यत्। इसके अलावा स्वाध्याय व्यसनम चैव वाङ्मयं तपः उच्यते, यानी अनुद्वेग करम का अर्थ हुआ किसी को भी उद्विग्न न करने वाला, अर्थात किसी को भी उद्वेग नहीं दिलाने वाला, प्रिय हितम प्रिय और हितकारक, अभ्यसनम यानी अभ्यास, अभ्यास करने वाला, वांग्मयम यानी वाणी संबंधी, ये वाणी संबंधी तप के बारे में, वांग्मय संबंधी तप के बारे में इस श्लोक में बताया गया है। प्यारे बच्चों, आइए सबसे पहले प्रसंग देखते हैं। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के सत्त्वमाहो रजस्तमः शीर्षक पाठ से उद्धृत है। मूलतः ये पाठ श्रीमद् भगवत गीता के सत्रहवें अध्याय से संकलित किया गया है। इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण द्वारा वाणी संबंधी तप के बारे में बतलाया गया है। अर्जुन को उपदेश देते हुए श्री कृष्ण कहते हैं, क्या कहते हैं वाणी संबंधी तप के बारे में? यत अनुद्वेग करम सत्यम च प्रियहितम वाक्यम च स्वाध्याय च अभ्यसनम एव वाङ्मयम तपः उच्यते। यानी वाणी संबंधी तप के बारे में श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि यत अनुद्वेग करम सत्यम च प्रियहितम वाक्यम च स्वाध्यायम च अभ्यसनम एव वाङ्मयम तपः उच्यते। तो बच्चों, इसमें कहा है कि यत यानी जो, अनुद्वेग करम यानी जो किसी को भी उद्विग्न न करने वाला हो, अर्थात किसी को भी उद्वेग दिलाने वाला ना हो, सत्यम सत्य है, प्रिय हितम प्रिय तथा हितकारक वाक्यम यानी भाषण देने वाला हो, यानी सत्य और प्रिय और हितकारक भाषण देने भाषण वाला हो, च स्वाध्यायम च और स्वाध्याय और अभ्यासनम और अभ्यास करने वाला, अभ्यास करने वाला वो क्या कहलाता है? वांग्मयम तपः उच्यते, यानी वाणी संबंधी तप उसको कहा जाता है। अभ्यसनम किसका? नाम जप आदि, यानी वांग्मय यानी अच्छे अच्छे चीजों का जप करना, भगवान का स्मरण करना, यानी अन्य अच्छी अच्छी चीजें करना, नाम जप आदि, इसमें वो आते हैं कि यत अनुद्वेग करम सत्यम च प्रियहितम वाक्यम च, यानी जो किसी को भी उद्विग्न न करने वाला हो, इसके अलावा सत्य हो, प्रिय हितकारक क्या भाषण है या वाक्य है, च स्वाध्याय तथा स्वाध्याय और अभ्या अभ्यसनम यानी अभ्यास क्या कहलाता है? वांग्मय तप उच्यते, वांग्मयम तपः उच्यते, यानी वाणी संबंधी तप उसे कहा जाता है। प्यारे बच्चों, जो किसी को भी उद्विग्न न करने वाला हो, सत्य प्रिय तथा हितकारक भाषण है वह तथा स्वाध्याय और अभ्यास नाम जप आदि भी वाणी संबंधी तप कहा जाता है। प्यारे बच्चों, आइए आगे देखते हैं।
इस श्लोक में वाचिक तप का अत्यंत सरल शब्दों में लक्षण दिया गया है। अनुद्वेग करम यानी न उद्वेग करम इति, और इसमें न का अ हो गया बच्चों, और समास हुआ नए तत्पुरुष समास। उसी प्रकार से प्रिय हितम प्रियम च हितम च, और इसमें कौन सा समास हो गया? द्वंद्व समास। चार्थे द्वंद्व के योग में च के अर्थ में द्वंद्व समास होता है बच्चों। उसी प्रकार से स्वाध्याय वैष्णम यानी स्वाध्याय च अभ्यसनम च, तो इसका क्या बना? स्वाध्याय अभ्यसनम। और इसमें भी बच्चों यही हमारा द्वंद्व समास होगा। कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा। वा, आइए वापस श्लोक की ओर चलते हैं। अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रिय हितम च यत् स्वाध्याय वैष्णम चैव वाङ्मयम तपः उच्यते। यानी अनुद्वेग करम यानी किसी को भी उद्विग्न न करने वाला, वाक्यम यानी वाक्य या भाषण हो, सत्य हो, प्रिय और हितकारक हो, और स्वाध्याय से युक्त हो, अभ्यास से युक्त हो, चैव वही क्या है? वाङ्मयम तपः उच्यते, और उसी को वाणी संबंधी तप कहा जाता है, वांग्मय तप कहा जाता है। तो बच्चों इसको हमने देखा, वापस चलते हैं तीसरे श्लोक की ओर। इसका इस भाग का अंतिम श्लोक है बच्चों, मन प्रसाद सौम्यत्वम मौनमात्म विनिग्रह भाव संशुद्धिरित्य तत्तपो मानसम उच्यते। यानी मनः प्रसादः सौम्यत्वम मौनमात्म विनिग्रह भाव संशुद्धि इति तत्तपो मानसम उच्यते। यानी मन प्रसाद का अर्थ हुआ मन की प्रसन्नता, सौम्यत्वम का अर्थ हुआ सौम्य भाव, मौनम यानी मननशीलता से युक्त, आत्मविनिग्रह यानी मन का निग्रह, भाव संशुद्धि यानी भावों की भली भांति संशुद्धि, मानसम यानी मन संबंधी या मानसिक तप कहा जाता है। किसे? मानस यानी मन संबंधी तप के बारे में इस श्लोक में बताया गया है। प्यारे बच्चों आइए इसका प्रसंग देख लेते हैं। प्रस्तुत श्लोक सत्त्वमाहो रजस्तम शीर्षक पाठ से उद्धृत है। मूलतः यह पाठ श्रीमद् भगवत गीता के सत्रहवें अध्याय से संकलित किया गया है। सात्विकी, राजसी एवं तामसी प्रकृति के लोगों के आहार, विहार, रहन सहन, दान, तप आदि के विवेचन के प्रसंग में प्रस्तुत श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने मानसिक तप के बारे में बतलाते हुए कहा है। क्या कहा है कि मना प्रसाद सौम्यत्वम मौनम आत्म विनिग्रह भाव संशुद्धि इति एतत् मानसम तपः उच्यते। यानी मनः प्रसन्न प्रसाद यानी मन की प्रसन्नता, सौम्यत्वम यानी सौम्य भाव, सौम्यत्वम का मतलब सौम्य भाव, और मौनम यानी मौन या मनन करने वाला व्यक्ति, मननशीलता से युक्त, आत्मविनिग्रह यानी अपना विनिग्रह यानी स्वयं का मन का निग्रह, भाव संशुद्धि और भावों की संशुद्धि इति एतत्, यही क्या है? मानसम तपः उच्यते। और इसे ही क्या कहा जाता है? मानस यानी मानसिक तप कहा जाता है, मन संबंधी तप इसको कहा जाता है। तो मन प्रसाद, सौम्य भाव, मननशीलता, आत्मविनिग्रह, आत्मा का मन का विनिग्रह, खुद का विनिग्रह, भाव संशुद्धि और भावों की भली भांति शुद्धि, और इसे ही क्या कहा जाता है? मानसम तपः उच्यते। और यही मानसिक यानी मन संबंधी तप इसे कहा जाता है प्यारे बच्चों। तो मन की प्रसन्नता, सौम्य भाव, मननशीलता, मन का निग्रह और भावों की भली भांति शुद्धि, इस तरह ये मानसिक मन संबंधी तप कहा जाता है प्यारे बच्चों। तो इस श्लोक में मानसिक तप के बारे में बतलाया है। परम श्रद्धा एवं निष्काम भाव से मानसिक तप करना चाहिए। व्याकरण है बच्चों, सौम्यत्वम यानी सौम्य और बच्चों एक ही त्व है ये ना, तो सौम्य में त्व जोड़ेंगे तो रूप बनेगा सौम्यत्वम यानी सौम्य भाव। आत्मविनिग्रह, आत्मनः विनिग्रह या आत्मनः नियंत्रणम यानी आत्मा का नियंत्रण। और आगे कहा है भाव संशुद्धि, भावानाम सम्यक शुद्धि। इसका विग्रह ये हुआ बच्चों। आइए वापस श्लोक की ओर चलते हैं प्यारे बच्चों। वापस श्लोक में हम देखेंगे इसका अर्थ मन प्रसाद सौम्यत्वम मौनमात्म विनिग्रह भाव संशुद्धि इति तत्तपो मानसम उच्यते। यानी मन की प्रसन्नता, सौम्यत्व यानी सौम्य भाव, मौनम यानी मननशीलता, आत्मविनिग्रह यानी मन का विनिग्रह और भावों की अच्छी प्रकार से शुद्धि, इसी तप को क्या कहा जाता है? मानसम तप है यानी मानसम उच्यते, और यही मानसिक तप कहलाता है प्यारे बच्चों। और इस प्रकार से हमने इस भाग में तीन पद्यों का यानी तीन श्लोकों का अध्ययन किया। वे श्लोक थे बच्चों, पहला श्लोक था इसमें देव द्विज गुरु प्राज्य पूजनम शौचम आर्जवम ब्रह्मचर्यम हिंसा च शारीरम तप उच्यते। और इसका दूसरा पद्य था प्यारे बच्चों, अनुद्वेगकरम वाक्यम सत्यम प्रियहितम च यत् स्वाध्याय वैष्णम चैव वाङ्मयम तपः उच्यते। इसके अलावा जो तीसरा पद्य था मनः प्रसाद सौम्यत्वम मौनमात्म विनिग्रह भाव संशुद्धिरित्येत तपो मानसम उच्यते। इस प्रकार से इन तीन पद्यों के साथ में हमारा जो ये भाग है शरीर, मानसिक और जो इसके अलावा हमने दूसरा श्लोक में देखा बच्चों वांग्मय यानी शारीर, शरीर संबंधी, वांग्मय संबंधी और मानसिक तपों का हमने इन तीन श्लोकों में अध्ययन किया। इसी के साथ ही ये तीनों श्लोक आपके अच्छे से समझ में आए होंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ अगले श्लोकों को हम अगले भाग में पढ़ेंगे। धन्यवादः। पुनर्मिलामः। नमो नमः।